Hello students, welcome back to the channel BiologywithPoonamLukhladiya. I hope आप सब लोग बहुत अच्छे से हैं और आप लोगों की स्टडीज़ भी बहुत अच्छे से चल रही होंगी। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे लाइकेंस के बारे में, मिनिएचर इकोसिस्टम। लाइकेंस हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम और यूनिवर्सिटी एग्जाम दोनों ही पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो आप अपनी कॉपी पेन लेके बैठिएगा। जो भी पॉइंट्स आपको इंपॉर्टेंट लगे उनसे आपने जो भी मैं यहाँ पे पढ़ाऊंगी उससे आप अपने शॉर्ट नोट्स बना लीजिएगा, जिससे कि एग्जाम के टाइम में आपको रिविजन में ईजी हो। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं लाइकेंस। लाइकेंस भी बिल्कुल माइकोराइजा की तरह सिम्बायोटिक एसोसिएशन शो करते हैं बिटवीन टू डिसिमिलर ऑर्गेनिज्म। जैसे कि हमारे माइकोराइजा में तो fungi होते थे जो कि हायर प्लांट्स की रूट पे, हायर प्लांट्स की रूट पे जाके लगे होते थे। ठीक है, लेकिन लाइकेन के अंदर क्या होता है, ये भी एक तरीके का सिम्बायोटिक एसोसिएशन है बिटवीन टू डिसिमिलर ऑर्गेनिजम्स, लेकिन यहाँ पर ऑर्गेनिज्म कौन कौन से जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं, algae और fungi. ठीक है, अब algae जो होता है उसके अंदर क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है, उस क्लोरोफिल की प्रेजेंस की वजह से ये फूड मैन्युफैक्चर कर सकते हैं। अब जो हमारे fungi होते हैं उनके अंदर क्लोरोफिल एब्सेंट होता है, जिसकी वजह से ये फूड नहीं बना सकते। तो ठीक है ना, तो यहाँ पर इन दोनों के बीच में एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होती है, ठीक है, एक म्यूचुअल सपोर्ट होती है कि भाई fungi बोलते हैं कि भाई देखो मैं खाना नहीं बना सकता, तो आप मुझे खाना प्रोवाइड कराओ। तो algae बोलते हैं कि आप हमको खाना प्रोवाइड करवा रहे हैं, तो ठीक है आप हमें शेल्टर प्रोवाइड करवाओ। तो यहाँ पर fungi जो होता है वो शेल्टर प्रोवाइड करवाता है और algae जो होता है वो fungi को फूड प्रोवाइड करवाता है। ठीक है, अब शेल्टर के लिए बड़ी जगह होनी चाहिए, ठीक है, इसीलिए fungi जो होता है, fungi ज़्यादा एरिया कवर करता है हमारे लाइकेंस में। ठीक है, अगर हमारा लाइकेन है हंड्रेड परसेंट हम उसको मान के चल रहे हैं तो अप्रॉक्सीमेटली एटी टू एटी फाइव परसेंट हमारा fungi होगा और बचा हुआ हमारा algae का पोर्शन होगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो फंगल पार्टनर होता है वो मेजर पोर्शन को कवर करता है थैलस के, ठीक है, और वो अपने ही रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स और रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को बनाता है। वहीं पे जो एल्गल पार्टनर होता है वो फूड मैन्युफैक्चरिंग का काम करता है। क्यों? क्योंकि उसके पास क्लोरोफिल है, फोटोसिंथेसिस कर सकता है। ठीक है, तो वो फोटोसिंथेसिस के थ्रू फूड को प्रोड्यूस करके उसको डिफ्यूज आउट कर देता है, जिसको कि फंगल पार्टनर जो होता है वो एब्सॉर्ब कर लेता है। तो इस तरीके से इनका एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन चलता है। तो ये हमारी लाइकेन की डेफिनेशन हो गई। ठीक है, अब आते हैं हम नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट पे कि भाई ये टर्म आखिर दी किसने। तो टर्म लाइकेन जो थी वो सबसे पहले किसने दी? थियोफ्रेस्टस ने। किसने दी? थियोफ्रेस्टस ने। जो लाइकेन की टैक्सोनॉमी है वो एक स्वीडिश बॉटनिस्ट ने दी थी जिनका नाम था एरिक अकेरियस। एरिक अकेरियस, इन्हीं को फादर ऑफ लाइकेनोलॉजी भी कहा जाता है। ठीक है, इन्होंने ही टैक्सोनॉमी दी और इन्हीं को फादर ऑफ लाइकेनोलॉजी भी कहा जाता है। अब बात आती है हमारे इंडिया की कि भाई हमारे इंडिया में लाइकेंस के बारे में बताने वाले, समझाने वाले, मतलब या फिर आप ये कह सकते हैं कि फादर ऑफ इंडियन लाइकेनोलॉजी कौन है, तो वो है हमारे धरानीधर अवस्थी जी। ठीक है, तो इंडियन लाइकेनोलॉजिस्ट कौन है? धरानीधर अवस्थी जी। और फादर ऑफ टेक्सोनॉमी, मतलब है कि लाइकेन की टेक्सोनॉमी बताने वाले और फादर ऑफ लाइकेनोलॉजी जो वर्ल्ड में माने जाते हैं वो कौन है? वो है मिस्टर एरिक। अब जैसे कि हम पढ़ रहे हैं कि लाइकेन जो होते हैं वो सिम्बायोटिक एसोसिएशन शो करते हैं algae और fungi. अब algae और fungi तो बहुत सारे हैं, कौन-कौन से algae और कौन से fungi हैं जो कि इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, ये हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि उसी में से पूछ लेते हैं कि ये कौन सी स्पीसीज है इन चारों में से जो कि लाइकेन बनाती है, है ना, तो उसको हम समझ लेते हैं। चलो, हमारे क्या है लाइकेंस। लाइकेंस किस किस से मिलकर के बने हुए हैं? algae और fungi. तो यहाँ पे हम fungi वाला पोर्शन ले लेते हैं और यहाँ पे हम हमारा algae वाला, ठीक है। अब जो fungi होते हैं, fungi का मेन काम क्या होता है? मिनरल्स, वाटर को एब्जॉर्ब करना, न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब करना, किससे? algae से। ठीक है, जो फंगल वाला पोर्शन होता है उसको हम बोलते हैं माइकोबायोन्ट, और जो एल्गल वाला होता है उसको बोलते हैं फाइकोबायोन्ट। ठीक है, जो फंगल वाला पोर्शन होता है उसका मेन काम क्या होता है? फूड मटेरियल को, मिनरल्स को एब्जॉर्ब करना। क्या होता है? Absorption, absorption of water and minerals. और जो हमारे algae होता है उनका मेन काम क्या होता है? उनका काम होता है फूड प्रोडक्शन। जो fungi वाला पोर्शन है तो वो शेल्टर भी प्रोवाइड करवाता है algae को। ठीक है, तो माइकोबायोन्ट्स में से कौन-कौन सी ऐसी क्लासेस हैं जो कि लाइकेन बनाती हैं? वो मेजर मेनली जो है हमारी वो है एस्कोमाइसिटीज। जो एस्कोमाइसिटीज के मेंबर हैं वो मेनली पार्टिसिपेट करते हैं मैक्सिमम टाइम, आप मैक्सिमम भी कह सकते हैं, मैक्सिमम टाइम जो एस्कोमाइसिटीज के मेंबर्स होते हैं बहुत कम होता है, मतलब मिनिमम अगर आप बात कर लो तो वो होते हैं हमारे बेसिडियोमाइसिटीज के, बेसिडियोमाइसिटीज के मेंबर्स, और बहुत ही रेयर होते हैं कौन से पार्टिसिपेट करें, ड्यूटेरोमाइसिटीज के। ठीक है, अब आता है हमारा एल्गल पोर्शन। एल्गल पोर्शन में मेनली क्लोरोफाइसी और साइनोफाइसी के मेंबर्स हैं जो कि लाइकेंस बनाते हैं। कौन कौन है? एक तो क्लोरोफाइसी, और साइनोफाइसी, ठीक है। क्लोरोफाइसी और साइनोफाइसी के मेंबर, साइनोफाइसी को ब्लू ग्रीन एल्गा भी कहते हैं। कौन कौन से मेंबर हैं इसका एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसलिए मैंने मेंबर्स के नाम लिख लिया। fungi में से अभी तक ऐसा सच नहीं पूछा गया है, ठीक है। एक तो है सबसे ये वाला इंपॉर्टेंट है थोड़ा, ये है हमारा ट्री बॉक्सिया। ट्री बॉक्सिया ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी क्योंकि यूनिसेलुलर, ये यूनिसेलुलर क्लोरोफाइसी है जो कि लाइकेन में पार्टिसिपेट, लाइकेन बनाता है, ठीक है। फिर है हमारा कोकोमिक्सा, कोकोमिक्सा, ठीक है। फिर है हमारा प्रोटोकोकस, प्रोटोकोकस, ठीक है। फिर है हमारा क्लोरेला, क्लोरेला और प्लूरोकोकस, प्लूरोकोकस हो गया, एक क्लैडोफोरा। ये कुछ मेंबर्स हैं जो कि क्लोरोफाइसी के हैं और लाइकेंस बनाते हैं, ठीक है। जो क्लोरोफाइसी के मेंबर हैं वो अप्रोक्सीमेटली 80% जो होते हैं वो लाइकेन बनाने में पार्टिसिपेट करते हैं, और साइनोफाइसी के अप्रोक्सीमेट 20% मेंबर्स हैं जो कि लाइकेन बनाते हैं, ठीक है। इसमें हमारे हो जाएगा नॉस्टॉक, एनाबीना, नॉस्टॉक, एनाबीना, रिवुलेरिया, ठीक है, साइटोनिमा, ठीक है, ग्लोयोकैप्सा, माइक्रोसिस्टिस, ये कुछ मेंबर्स हैं जो कि algae की साइड से लाइकेन बनाने में पार्टिसिपेट करते हैं। तो इसको आप बना लीजिए, कॉपी पे लिख लीजिए, ये नाम कुछ इंपॉर्टेंट है जो कि एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। एक और नाम है इसमें हमारे क्लोरोफाइसी में ट्रेंटीफ्लिया, ट्रेंटीफ्लिया, T R E N T E P H L I A, Trentiphilia. ये कुछ मेंबर्स हैं जो algae हैं क्लोरोफाइसी के मेंबर्स जो कि लाइकेंस बनाते हैं, ठीक है। तो नोट्स बना लीजिए, फिर हम आगे करेंगे relationship क्या है algae और fungi का, मतलब इस relationship की हिस्ट्री क्या है, पहले से ये सिम्बायोटिक एसोसिएशन की टर्म में ही लिया जाता है या फिर क्या रिलेशन इनका, वो हम पढ़ेंगे इसकी हिस्ट्री।
तो ये है हमारा, अब हमारी हेडिंग। तो algae और fungi के इस relationship के ऊपर कुछ हाइपोथेसिस है, मतलब उनको डायरेक्ट सिम्बायोटिक और म्यूचुअल एसोसिएशन नहीं बोला गया है, सिम्बायोटिक एसोसिएशन नहीं बोला गया है। उससे पहले साइंटिस्ट ने कुछ अलग-अलग हाइपोथेसिस दी थी। तो हमसे पूछा जा सकता है कि कौन सी हाइपोथेसिस लाइकेन के बारे में किस साइंटिस्ट ने दी थी। तो सबसे पहली जो हमारी हाइपोथेसिस है that is master and slave hypothesis. कौन सी है? Master and slave hypothesis. Master and slave जो हाइपोथेसिस थी that was given by Crombie Gamme. ठीक है, क्रॉम्बी गेम ने दी थी हाइपोथेसिस और इन्होंने ये बोला था कि जो फंगल पार्ट है यहाँ पे वो मास्टर की तरह बिहेव कर रहा है। तो मास्टर कौन है? फंगल पोर्शन, और स्लेव कौन है? algae. ठीक है, तो ये मास्टर एंड स्लेव हाइपोथेसिस थी। इसके बाद में आई थी हमारी एक हाइपोथेसिस और you can say theory, that is holobiont theory. Second कौन सी थी? Holobiont theory. Holobiont theory. तो होलोबियंट थ्योरी क्या कहती है कि लाइकेन्स जो होते हैं दे आर मिनिएचर इकोसिस्टम्स। ठीक है, क्या है? मिनिएचर इकोसिस्टम्स है ये। ठीक है, तो ये जो थ्योरी थी वो दी थी मार्गुलिस ने। किसने दी थी होलोबियंट थ्योरी? किसने दी थी? मार्गुलिस ने। ठीक है, लाइकेन्स जो होते हैं ये बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं टुवर्ड्स द एयर पोल्यूशन। मतलब है कि जहाँ पे बहुत ज़्यादा एयर पोल्यूशन होगा वहाँ पर ये लाइकेन्स ग्रो ही नहीं करेंगे। ठीक है, तो आप देखेंगे किसी भी इंडस्ट्रियल एरिया में, किसी भी इंडस्ट्रियल एरिया में लाइकेन्स आपको नहीं मिलेंगे। ठीक है, इसीलिए इनको लाइकेन डेजर्ट भी कहा जाता है, लाइकेन, लाइकेन डेजर्ट। ठीक है, तो आपसे टर्म पूछा जा सकता है कि व्हाट इज लाइकेन डेजर्ट। तो lichen desert is a area, lichen desert is an industrial area where lichens can't be grown. ठीक है, वो ग्रो नहीं हो सकते हैं, नेवर बी ग्रो।
ठीक है, या फिर लाइकेंस वहाँ पे एब्सेंट होते हैं, तो ऐसे एरिया को लाइकेन डेजर्ट कहा जाता है। ठीक है, जो लाइकेंस होते हैं उनकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा कम होती है। ठीक है, अब लाइकेंस की ग्रोथ कम क्यों होती है? क्योंकि उसके अंदर जो मैक्सिमम पोर्शन होता है वो किसका होता है? वो होता है हमारे fungi का। ठीक है, अब ग्रोथ फास्ट कैसे होती है? जब उसमें फोटोसिंथेसिस हो किसी भी चीज़ में, है ना, जो हमारे प्लांट्स होते हैं उनमें ग्रोथ कब अच्छी होती है? जब फोटोसिंथेसिस होता है। लेकिन यहाँ पर जो algae का जो पोर्शन है वो तो बहुत कम है, algae वाला, है ना, तो इसलिए जो लाइकेंस होते हैं उनकी ग्रोथ बहुत कम होती है। और वो ग्रोथ कम क्यों होती है? क्योंकि देयर इज नो फोटोसिंथेसिस या फिर the rate of the photosynthesis very slow. और वो किसकी वजह से स्लो है? क्योंकि यहाँ पर एल्गल जो पोर्शन है वो बहुत ज़्यादा कम है। ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब हम नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं हमारा क्लासिफिकेशन। क्या करते हैं अभी हम? लाइकेंस का क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन यहाँ पे जो ये क्लासिफिकेशन है ये तीन चीज़ों के ऊपर बेस्ड है। क्लासिफिकेशन जो है वो तीन चीज़ों पे बेस्ड है। Number one habitat, number two fruiting body, ठीक है, एंड नंबर थ्री थैलस। ठीक है, तो हैबिटेट के बेस पे जो हमारा क्लासिफिकेशन होता है उसमें ये चार टाइप के होते हैं। Number one saxicolous, two corticolous, three terricolous and four ligni lignicolous. ठीक है, और हैबिटेट में एक होते हैं कुछ फ्रेश वाटर और मेराइन वाटर के अंदर भी होते हैं, उनका टर्म्स नहीं है। कुछ होते हैं फ्रेश वाटर में और मराइन वाटर में। मेनली टेरेस्ट्रियल में पढ़े जाते हैं लेकिन मराइन में भी पाते हैं, तो ये थोड़े से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ठीक है, जो फ्रेश वाटर के अंदर लाइकेंस होते हैं उनको हम, वो उनका नाम क्या है? दैट इज हाइमेनेलिया लेकुस्ट्रिया। ठीक है, हाइमेनेलिया लेकुस्ट्रिया। और जो मराइन होते हैं वो है क्लेडोप्लेका मेरीना। ठीक है, ये हमारे इम्पोर्टेंट है कि मेराइन एल्गा, मेराइन हैबिटेट में जो पाए जाते हैं लाइकेंस वो कौन से होते हैं और फ्रेश वाटर में जो लाइकेंस पाए जाते हैं वो कौन से होते हैं। ठीक है, तो इसको आराम अच्छे से लर्न कर लीजिएगा। नेक्स्ट आते हैं हमारे फ्रूटिंग बॉडी के ऊपर। तो फ्रूटिंग बॉडी में हमारे, अ, जो फ्रूटिंग बॉडी के ऊपर जो क्लासिफिकेशन था that was given by Zahlbruckner ने। ठीक है, या ये जो क्लासिफिकेशन दिया था that was given by Zahlbruckner in 1907। Zahlbruckner ने 1907 में दिया था। तो इन्होंने क्या बोला था कि दिल से, अ, यहाँ पर जो मेन लाइकेंस बनते हैं जिसमें एस्कोमाइसिटीज के मेंबर होते हैं उनको बोला इन्होंने एस्कोलाइकेंस। क्या बोला? नंबर वन दिया एस्कोलाइकेंस। ठीक है, ये मैक्सिमम पोर्शन बनाते हैं। और दूसरे थे बेसिडियोलाइकेंस, ये मैक्सिमम होते थे और मिनिमम में था हमारा बेसिडियोलाइकेंस। ठीक है, अब जो एस्कोलाइकेंस थे इनको इन्होंने फर्दर दो में डिवाइड कर दिया। एस्कोलाइकेंस को इन्होंने फर्दर दो में डिवाइड कर दिया, नंबर वन एंड नंबर टू। ठीक है, जो नंबर वन थे वो थे हमारे जिम्नोकार्पी। कौन से थे? नंबर वन था जिम्नोकार्पी और सेकंड वाले थे हमारे पायरिनोकार्पी, जिम्नोकार्पी एंड पायरिनोकार्पी। ठीक है, अभी क्लासिफिकेशन की आउटलाइंस कर लीजिए, डिटेल में मैं भी आपको करवा दूंगी। ठीक है, फिर उसके बाद में आए थे हमारे थैलस के बेस्ड जो क्लासिफिकेशन था। तो थैलस के बेस पे जो क्लासिफिकेशन है इसमें ये चार पार्ट में डिवाइडेड किए गए हैं। नंबर वन, नंबर वन में हमारे हैं क्रिस्टोस, टू फोलियोज, थ्री फ्रूटिकोज और हमारा फोर है स्क्वेम्यूलोस। ठीक है, नंबर वन homoeomerous and number two heteromerous. ठीक है, इसका क्लासिफिकेशन की आउटलाइन समझ में आ गई। तो क्लासिफिकेशन तक हो गया हमारा। इस क्लासिफिकेशन को अच्छे तरीके से लर्न कर लीजिए। नेक्स्ट वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे हमारे इस क्लासिफिकेशन का डिटेल स्टडी। ठीक है, तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं kindly do subscribe, don't forget to press bell icon, जिससे कि जब भी मैं नई वीडियो डालूं आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उन वीडियोस को देख के अपने नोट्स बना करके अच्छे एग्जाम्स में मार्क्स को लेके आ सकें। ठीक है, तो आप जितना भी अभी लाइकेंस का पढ़ाया है उसके आप नोट्स बना लीजिए, इंपॉर्टेंट है ये हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, तो thank you for watching, take care, God bless you all.